मुंबई में आज तक कर रिकॉर्द्स को पीछे छोड़ते हुए कंटेनर से जेड एर इसके पीछे हाथ डी कंपनी का दलाल नो हो सकता हैर इसलिए डेरे हेर टॉक्स पैसा अन्यशक की सुई में मुंबई बरा नेक्सस की सुचना जहां वारिस अली सैयद सीट्स 2014 का मामला अ नवी मुंबई के नाहवा शेवा पोर्ट से डिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल ने नवी मुंबई के नाहवा शेवा पोर्ट से 22 लाइसोरिस डॉक्टर लिकोरिस को हेरोईन ड्रग्स के साथ लेपित किया गया कंटेनर पक्का है इस तरह 2018 में इस फनेडाइल नाम का ड्रग मुंबई में एक बड़ा नेक्सस का खुलासा किया गया है द्वारा वारिस अली सयद अलिफ एंटरप्राइज और जायदी शीर्शक द्वार कौन सा ऐसा व्यवसाय किया जाता है जिसमें आइसी धारकों को दिये जाते हैं चार से पांच लाग प्रती वर्ष क्या करोबार करता है इतना कि जब दस्तावेज देने वाले कामते है तो ये किस करोबार का हिसा है इनाई को करना चाहिए जांच एक पता पे करेबन सो से अधिक फर्म्स कंपनियों को बने वाले नटवरलाल जद और नदीम हीरा, सौरब और उंगिनत कंपनी कहीं पे 40 तो कहीं पे 50 सालों का स्थापना बताते हैं ऐसे में निदेशक है हूँ ये सब कुछ जांच एजैंसियों को मिले ही नदीम हीरा, आसिफ में मन, छोटू और सायोगी लोगों तक इतनी आसन से अच्छा पोहुचना बड़ा विभा की मिली भगत और इस करोबार से है किया जाता है, अलिफ नाम ही कफी है, कॉस्टॉम ओफिसर्ज की आखेय बंद हुचती है, ये क्या सुरक्षा है हमारे राष्ट्र की जहां जवान बॉर्डर पे जमीन से देश से देश करता है और जया निर्यात ऐरपोट, हया निर्यात ऐरपोट, ये सबसे कितना इंडिया जुलाई 2021 में आशी ट्रेडिंग कमपनी द्वारा खेप बुक की गई थी मुद्रा बंदरगाह पर जबती की गई थी जहां एक ही तरीके से दस्तावेजों का इस्तेमाल अग्यात तरीके से किया गया था हाला कि एनाई का भंडा फोर किया गया था कई कार्गों शि प्रोगरी महला 4,03,03 अट असूजल वही विवरन लेकिन स्टेट चेंज सिटी ने फंब्रोश को अलीफ एसूसियेट के साथ बदल दिया भारतिय सरकारी एजंसियों को एक जांच करनी चाहिए जिसमें येलो प्रेस खुश होगी अगर सरकार सरकार या सरकार को सरकार की ओ से मदद करती है कईडी कंपणी ऐसे लोगों को संबद करती है जो समाज में वाइक कॉलम मोर के साथ है जो सभी राष्ट विरोधी गतिविधियों में काम कर रहे हैं रोकने में हुवे नाकाम एक फाइल हाथ लगी जिसमें सामने आये कुछ और नाम जो सौरभा रुस्तम सैयद का भाय लोगों का है और अपने वाइफ तक के नाम से लिखने बनाने वाले यह चाल सोबराज की भी चाला की भी पानी कम है इनके सामने इतने बड़े ठग और की सुचना पाई गई है जो की जल्द इंकम टेक्स विभाग और अन्या एजेंसी का साथ इंटरपोल की भी रेड कानन नोटिस की अंडर ग्राउंड फाइल आई है हाथ हातीम सैद और फातीमा हातीम सैद कागजी एक्सपोर्ट्स को ऑपरेट कर रहे है यावे अब वो तो जानच होने पर पता चलेगा एक कमपनी के अंगिना डाइरेक्टर कपडो की तरहा बदल करते हैं ये सब में बड़ा हिसा देश्त्रूही लोग जो अपना देश में ऐस पतेदारों की सबी संपत्ती आकार किज़े जिसके लिए याचिका फाइल कर दी गए हैं 1976 से बताई गई फम अलवासे इंपेक्स प्राइवेट लिमिटेड इमरान हाजी सैद सौध हाजी और फातिमा हातिम सैद और हाथीम के नाम की फम है और कागजी इसकी ही फम है ये ये भी खुलासा किया कि कैसे फल के नाम पर तंबुस के धागे से फट कटके उसमी प्रतिबंदित ड्रग्स की टासकरी करना के ममले में दावा किया ये वजह से अब्दुलरहमान स्ट्रीट सूतरों का दावा है कि जद उर्फ दावद शीर्श पर था और उसके किसी के करवाई यहा काला धन की खादन है और 2018 में शुदर देश को लाइन लगाने को मजबूर कर दिया काला धन को बाहर लाने के लिए जिसवाजे से क्यों की जान भी गई और काफी लोगों ने आत्मा हत्या तक कली थी लेकिन अब ये पूरी हकीकत और रैकेट को बेनक करमे के के बाद हमारे मुख्यमंत्री एक नात्शिंदे और देवेंद्र फर्नान्डीस और मोधी सरकार का क्या एक फूराल धन को बाहर दाखी